नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुम्भ राशि वालों, राहु और केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है। राहु और केतु 23 सितंबर को, चूंकि राहु यहाँ पर mithun राशि से निकलकर vrishabh राशि में आ रहे हैं और केतु dhanu राशि से निकलकर मंगल की राशि vrischik राशि में आ रहे हैं। अब jyotish की माने तो इंसान की कुंडली में अगर राहु मजबूत हो जाए तो उस व्यक्ति के जीवन में उनको ऊंचाइयों पर पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर इसके विपरीत राहु कमजोर हो जाए तो जिंदगी में बहुत सारी तकलीफें, परेशानियां आती है। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं, अगर हम 2021 में होने वाले राहु के गोचर की बात करें तो देखिए अभी राहु और केतु राशि परिवर्तन कर रहे हैं। हालांकि 2021 में परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर 23 सितंबर 2020 से 12 अप्रैल 2022 तक राहु और केतु क्रमशः vrishabh राशि और vrischik राशि में रहेंगे। और यहाँ पर राहु जब रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करेंगे 27 जनवरी को, तब इसके प्रभाव अलग होंगे, जिसका स्वामी चंद्रमा होता है। इसके बाद अंत में राहु का फिर से नक्षत्र, नक्षत्र जो होता है वो परिवर्तन करेंगे और फिर रोहिणी से निकलकर कृतिका में प्रवेश करेंगे, जिसका स्वामी सूर्य है। तो ऐसे में राहु के नक्षत्र परिवर्तन का आप कुम्भ वालों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम यही आपके साथ विस्तार से शेयर करेंगे। एक बात और जान लें, राहु और केतु चूंकि यहाँ पर 23 सितंबर को राहु सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट पर mithun से vrishabh राशि में आएगा और 12 अप्रैल 2022 तक रहेगा। लेकिन केतु 23 सितंबर की सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट पर, यानी पूरे दो घंटा दस मिनट के बाद dhanu राशि में प्रवेश, dhanu राशि से निकलकर vrischik राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर 12 अप्रैल 2022 की सुबह आठ बजकर चौवालीस मिनट तक रहेंगे। कुम्भ वालों, आपके जीवन पर इस महापरिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि राहु और केतु अगर व्यक्ति को आसमान की ऊंचाइयां देते हैं तो फिर जमीन पर लाने में भी देर नहीं लगाते, इसलिए इनका परिवर्तन करना, राशि परिवर्तन करना बहुत मायने रखता है। राहु इस समय आपकी राशि से चौथे भाव में रहेंगे, जिससे आपको शुभ फलों में वृद्धि होगी और आपके जीवन में राहु आपके मृगशिरा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तब आपको आपके परिवार में किसी कारणवश थोड़ी बहुत तनाव देंगे, लेकिन आपके कार्य क्षेत्र में आपको छप्पर फाड़ सफलताएं देंगे, क्योंकि कार्य क्षेत्र में आपके साथ लोग जो काम करते हैं उनका साथ मिलेगा, आपके भाई का भी साथ मिलेगा और इस समय आपको आपके परिवार से दूर जाने की थोड़ी संभावना बन रही है, तो इसका ध्यान दें।
मृगशिरा के बाद जब राहु रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करेंगे तब आपको प्रॉपर्टी से जुड़े किसी विवाद वगैरह में अगर आप फंसे हुए हैं, कोई मसला है, तो वहाँ पर सफलता मिलेगी। कोर्ट कचहरी जैसी चीज़ों में भी सफलता मिलेगी। हालांकि माँ के स्वास्थ्य पर इसका निगेटिव प्रभाव रहेगा, तो जितना हो सके उनका ध्यान दें। इस समय आपकी वाणी में साक्षात सरस्वती निवास करेगी और अपनी वाणी के बल पर आप बहुत सारे कार्य जो असंभव भी हैं वो भी संभव करवा पाएंगे, यानी आप अच्छा बोलेंगे। जब राहु कृतिका नक्षत्र में जाएंगे तब आपके लव रिलेशनशिप में खुशियां ही खुशियां होंगी। अगर आप सिंगल हैं तो कोई आपके जीवन में आ सकता है, आप अविवाहित हैं तो आपका विवाह तय हो सकता है और लव रिलेशनशिप में हैं तो रिश्ते और मजबूत होंगे। हालांकि जीवन साथी से सुख की प्राप्ति भी होगी क्योंकि वैवाहिक जीवन इस समय अच्छा रहेगा। वैसे भी कुंभ वालों पर अभी sadhe-sati तो शुरुआती चरण में है। अब जो वैवाहिक जीवन में थोड़े से कष्ट shani dev के कारण थे, यहाँ पर राहु केतु अंत में थोड़ा राहत देंगे। लेकिन जो व्यापारी भाई लोग हैं उनके लिए छप्पर फाड़ सफलताएं तो होंगी, लेकिन तनाव बढ़ेगा क्योंकि आप हार्ड वर्क कर रहे हैं। इस समय आपको काम करने में मजा आएगा और धन कमाने में भी मजा आएगा, लेकिन अपने स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ख्याल रखिएगा क्योंकि स्वास्थ्य का ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर आगे काम कैसे करेंगे। कुम्भ राशि वालों, एक और अच्छी चीज होने वाली है। राहु चौथे भाव में आ रहे हैं तो दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी खटास देंगे, इसको आपको दूर करना है। हालांकि अंत में राहु उसको बेहतर करेंगे और इस समय आप यात्राएं भी करेंगे। यात्रा के कारण, ज़्यादा यात्रा करने के कारण अगर आप कारोबारी हैं तो आपका कारोबार प्रभावित होगा, इसलिए अपना सोच विचार कर ही काम करें। और केतु आपके राशि से दसवें भाव में आ रहे हैं। अब इस समय नए काम को करने की विचार बिल्कुल भी ना करें। किसी भी चीज़ में, किसी भी योजना में पैसे इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं, आप चीज़ों को विस्तार देना चाहते हैं तो अभी रुक जाएं। और क्योंकि यहाँ पर केतु दसवें भाव में बैठकर केंद्र त्रिकोण में दोनों ही बैठे हुए हैं, अब यहाँ पे चौथे और दसवें, तो यकीनन थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना होगा। बड़े बुजुर्ग से आशीर्वाद लें तो बहुत सारी चीज़ें आपके पक्ष में भी आ सकती है। अब क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए, ये भी जानेंगे। सबसे पहली बात तो एक बात जान लें, शनिवार के दिन वस्त्र का दान आप करें। आप चाहें तो कंबल वगैरह का दान गरीबों में कर सकते हैं या फिर किसी भी एक दिन कीजिए, अपने सामर्थ्य के अनुसार, कर्ज लेके मत कीजिएगा। आप हॉस्पिटल वगैरह जाकर जो मरीज हैं उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था कर सकते हैं, उससे भी आपको राहु देव की कृपा आपके ऊपर बरसेगी। लेकिन दूसरी तरफ कुंभ वालों, संतान को थोड़ा सा इस समय कष्ट होगा, क्योंकि संतान को लेकर थोड़ी सी चिंताएं तो आपके पास है। अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको उच्च शिक्षा की प्राप्ति में थोड़ा सा दिक्कत करवाएंगे राहु केतु, तो क्या करें? देखिए, लव लाइफ आपका अच्छा रहेगा अंत में, शुरुआत में नहीं, अंत में, यानी कि आपका 2021 के अंत से बहुत अच्छा है और जो विद्यार्थी हैं उनके लिए भी अच्छा होगा, लेकिन आपको शुरुआत में थोड़ा सा दिक्कत है। तो पढ़ाई पे फोकस करने के लिए आप गायत्री मंत्र पढ़ें। गायत्री मंत्र पढ़ने से आपको पढ़ने में अच्छा लगेगा, पढ़ा हुआ याद रहेगा। एक और अच्छी चीज़ ये होगी कि राहु आपके स्वभाव में कमी ला, मैंने गुस्सैल स्वभाव में कमी लाएगा। तो राहु केतु के निकल जाने के बाद आप शांत हो जाइएगा और आपकी जो वाणी है उसका वेट बढ़ेगा। लोगों से, बड़े-बड़े लोगों के साथ मुलाकातें होना, उनके साथ उठना बैठना जैसी चीज़ें जीवन में होंगी, एकदम लाइफ लगेगा जैसे चेंज हो रहा है। पर अगर अंत में एक बात जान लें कि यहाँ चौथे भाव में जो संबंध का है, सुख का है, माँ का है, भूमि का है, संपत्ति का है, अब चौथे भाव में राहु के आने से अच्छे फल तो नहीं देगा इस समय, जब राहु निकलेगा तभी बढ़िया फल देगा। तो मानसिक तनाव थोड़ा रहेगा, माँ का स्वास्थ्य पर निगेटिव प्रभाव है, सरकारी कानून वगैरह में थोड़ी बहुत उलझन रहेगी, हालांकि आप अपनी बुद्धिमानी से चीज़ों को मैनेज करते नजर आएंगे। संपत्ति प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कार्य इस समय करेंगे तो थोड़ी बहुत हानि रहेगी, तो सोच समझ कर आगे बढ़ें और संतान की चिंताएं थोड़ी परेशान करेगी। हालांकि आपकी वाणी में मीठापन रहेगा, जिसके कारण बहुत सारे मुसीबतों से आप बच जाएंगे। तो इस समय जितना ज़्यादा आप अपनी वाणी में मिश्री घोल सकते हैं उतना ही अच्छा सुफल मिलेगा। आप चाहें तो इन सभी चीज़ों से बच, जैसे कि केतु भी अच्छा फल नहीं दे रहा तो केतु मंगल की तरह फल देता है। आप हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत करें तो बेहतर होगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।